नमस्कार। अब दूसरे चरण के चुनाव की सीटों के बारे में मैं बता रहा हूं और नगीना और अमरोहा इन सीटों के बारे में बता चुका हूं। और अमरोहा वो सीट थी जहां उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जो राम मंदिर आंदोलन हुआ तो भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पकड़ वहां मजबूत बनानी शुरू की। तो बुलंदशहर भी वैसी सीट है पश्चिमी उत्तर प्रदेश की, और यहाँ भी जो कहें कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारतीय जनता पार्टी की स्थिति मजबूत हुई। एक और रोचक तथ्य है कि देश के पहले आम चुनाव में पांच, पांच लगातार जो आम चुनाव हुए उसमें कांग्रेस जीती। कांग्रेस का जो प्रत्याशी रहा वही सांसद बन जाता था। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद लगातार पांच बार छत्रसाल, छत्रपाल सिंह जब सांसद बने थे पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो वो भी लगातार चार बार जीते यहाँ से। तो कुल मिलाकर जो सीट थी वो कैसे किस तरह से गई, पांच बार कांग्रेस जीती थी आज़ादी के तुरंत बाद और उन्नीस सौ इक्यानवे से लगातार यहाँ भाजपा जीती। दो हज़ार चार में कल्याण सिंह यहाँ से जीते थे और कल्याण सिंह एक ये भी सीट को इस सीट पर कहा जाए तो दो पूर्व मुख्यमंत्री दो हज़ार चार में कल्याण सिंह और उन्नीस सौ तिरासी के उपचुनाव में बाबू बनारसी दास, जो वो भी पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो इन दोनों लोगों को यहाँ से सांसद चुनकर यहाँ की जनता ने भेजा, बुलंदशहर की जनता ने। और बुलंदशहर को अगर कहें यहाँ गौहत्या का मुद्दा भी बहुत गर्म रहा था। और यहाँ एक जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश से जब हम बढ़ते हैं तो सहारनपुर से, जब सहारनपुर आखिरी हुआ उत्तर प्रदेश उत्तराखंड का, तो उधर से जब बढ़ते हैं सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और ये होते हुए, और इधर जब आते हैं बुलंदशहर की तरफ, तो बुलंदशहर में जो मुस्लिम आबादी है वो यहाँ कम होती है। और कम होती है मतलब मुस्लिम अभी भी डोमिनेंट है अगर हिंदू मुसलमान में देखें, और जो कि हिंदुओं को जातियों में देखते हैं तो वोट भी वो उसी तरह से करते हैं। तो बाईस प्रतिशत के आसपास मुसलमान और सतहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा वो हिंदू। तो ये भी एक बड़ा मुद्दा रहता है, शायद यही वजह थी कि मुस्लिम ध्रुवीकरण और उसके साथ हिंदू भी जुड़े। इसके लिए मायावती ने यहाँ जब बसपा प्रत्याशी योगेश वर्मा, बसपा प्रत्याशी मतलब गठबंधन का प्रत्याशी, सपा, बसपा और रालोद, उसके पक्ष में सभा की, तो उन्होंने कहा कि बजरंग बली तो आदिवासी दलित हैं और अली भी हमारे हैं। तो ये एक यहाँ का जो समीकरण है उसके बाद से है। और दो हज़ार चौदह में जब, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार नौ तक, और दो हज़ार नौ में सपा जीती, फिर दो हज़ार चौदह में फिर से भाजपा जीत गई। तो जब दो हज़ार चौदह में भोला सिंह जीते तो आप उसका अंदाजा लगाइए कि अट्ठावन प्रतिशत कुल वोट पड़े थे, दस लाख से ज्यादा, और उस दस लाख में से ज्यादा का साठ प्रतिशत, साठ प्रतिशत प्रतिशत मतलब हो गया कि जो अंतर रहा वो अंतर था चार लाख इक्कीस हजार से ज्यादा से वो जीत गए थे। मतलब जो मत पड़े थे उसमें चार लाख इक्कीस हजार वोटों से ज्यादा के अंतर से भोला सिंह जीत गए थे। जो बसपा के प्रत्याशी थे जो दूसरे नंबर पे थे उनको दो लाख से भी कम वोट मिले थे और भोला सिंह फिर से प्रत्याशी हैं गठबंधन से, इस बार प्रदीप जाटव की जगह योगेश वर्मा है बसपा। अच्छा, एक और चीज है कि कांग्रेस ने यहाँ से पूर्व विधायक हैं बंसी पहाड़िया, उन पर भरोसा जताया है। अब वो सिर्फ वोट कटवा बनेंगे या सचमुच कुछ उसमें होगा, इस पर थोड़ा सा लोगों को संदेह है कि वो अपनी ताकत से बहुत कुछ लड़ पाएंगे। ये भी एक सीट है जहां लोध बहुत माने जाते हैं, चूंकि यहाँ इस इलाके में कई सीटों पर लोध मतदाताओं की अच्छी खासी संख्या है, तो बुलंदशहर भी एक ऐसी सीट है जो लोध के प्रभाव वाली, इसीलिए कल्याण सिंह के भी प्रभाव वाली मानी जाती है। इस वजह से भारतीय जनता पार्टी का दावा यहाँ मजबूत होता है। लेकिन जो समीकरण है, जिस तरह की स्थितियां हैं, उसमें कौन किसका वोट काटेगा, क्या चीज़ें होंगी और किस तरह के समीकरण आगे बढ़ेंगे, इससे भी तय होगा कि कौन बुलंदशहर का अगला सांसद होने जा रहा है। क्योंकि मोटा मोटा कहें तो ये जो पांच बार पहले कांग्रेस जीती, उसके बाद बीच में दूसरे लोग आए, फिर जब उन्नीस सौ इक्यानवे से भाजपा के पास आई तो पांच बार जीती, फिर सपा आई और फिर भाजपा जीत गई 2014 में। तो अब 2019 में किसके पक्ष में बाजी जाएगी, ये समीकरण काफ़ी हद तक तय करेंगे।